Hello everybody and welcome to the class of your biology. तो आज के सेशन में हम क्या पढ़ेंगे? आज के सेशन में हम पढ़ेंगे Structure of Proteins. यस, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जब आप बायोमोलिक्यूल्स के बारे में बात करते हैं। और ये सारे के सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स और फैक्ट्स आप कहाँ पढ़ेंगे? आप पढ़ेंगे with me, I am Tenisha, and कहाँ पढ़ रहे हैं हम ये? अपने myclassroom में। फिर से मैं बता देती हूँ, myclassroom एक ऐसा वंडरफुल प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको बहुत अलग अलग इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिलेंगे। जो टॉपिक्स आपको पढ़ने में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, NCERT हो या कहीं पर भी हो, नहीं समझ में आता, कोई टेंशन नहीं है, आपको वो सारे के सारे टॉपिक्स, सारे के सारे कंसेप्चुअल क्लैरिटी कहाँ मिलेगा? myclassroom में। लेकिन ये कैसे पता चलेगा? जब तक आप myclassroom को सब्सक्राइब नहीं करेंगे, बेल आइकन को हिट नहीं करेंगे, एंड ऑफ कोर्स इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा कि नए नए कॉन्सेप्ट्स आ रहे हैं यहाँ पर। एंड यस, अगर ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है जो आप पढ़ना चाहते हैं, जो आपके लिए बहुत डिफिकल्ट है, आपने दो तीन बार पढ़ लिया, still you are not able to have that grip, no worries. What you have to do, you have a wonderful tool, that is your comment section. Comments में आप लिख सकते हैं कि मैम प्लीज़ इस पे बना दीजिए वीडियो, हमको ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया। ओके, तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं हम Structure of Proteins. अगर Structure of Proteins के बारे में बात करते हैं तो Structure of Protein होता कैसा है? Structure of Protein पहले एक नॉर्मल स्ट्रक्चर हम बना कर देखते हैं। आपका जब जनरली कोई भी Protein स्ट्रक्चर होता है वो दिखता कैसे है? ऑफ कोर्स कार्बन है, अल्फा कार्बन है। अल्फा कार्बन क्यों है, किस लिए है, क्यों नाम दिया गया है, ये सारी चीज़ें हमने कहाँ पढ़ी थी। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको myclassroom चैनल में जाकर वहाँ पर वीडियोस के सेक्शन में अगर आप ध्यान से देखेंगे, you will be able to see a small section there which says introduction to protein. उसमें ये सारी चीज़ें ब्रीफ्ड है, वहाँ जाके आप पढ़ सकते हैं। अब आते हैं हम कार्बन। ऑफ कोर्स हमें पता है ये अल्फा कार्बन है, एक वेरिएबल ग्रुप होता है जिसमें कुछ भी चीज़ हो सकती है, OH हो सकता है, H हो सकता है, इनफैक्ट CH2OH हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ऑफ कोर्स यहाँ पर एक कार्बोक्सिल ग्रुप है और यहाँ पर एक अमाइनो ग्रुप है, तभी ये बेसिक बोला जाता है और तभी कार्बोक्सिल ग्रुप की वजह से इसको एसिड बोला जाता है। जब हम बात करते हैं Structure of Protein के बारे में, protein is generally a polypeptide chain. Polypeptide chain तो वो किसका बना होगा? छोटे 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 अमाइनो एसिड्स का बना होगा ऑफ कोर्स। तो ये पूरा एक स्ट्रक्चर आपका क्या है? This is one amino acid, और different amino acids will together make a protein. Different amino acids together will make a protein. तो different amino acids means बहुत सारे अलग-अलग अमाइनो एसिड होते हैं। किसी अमाइनो एसिड में OH लगा होगा, किसी में H होगा, किसी में C two, C H two O H होगा, C O H, बहुत अलग-अलग, किसी में दो अमाइनो ग्रुप दिख जाएंगे। यस, तो तभी हम पढ़ते हैं कि अमाइनो एसिड छोटे-छोटे जब मिलकर एक Protein स्ट्रक्चर बनाते हैं, तभी बोला जाता है कि Protein आपका एक हेटेरोपॉलीमर है। It is a heteropolymer.
अलग अलग। चलिए अब थोड़ा सा और पढ़ते हैं। अगर हम अमाइनो एसिड के बारे में बात कर रहे थे, if you see this is your amino acid, कैसे दिखता है अमाइनो एसिड? अमाइनो एसिड ने बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बनाया और पेप्टाइड बॉन्ड बना बना कर बहुत सारा जोड़ कर एक बड़ा सा Protein मॉलिक्यूल बना। देखा जाए जब अमाइनो एसिड के बारे में हम बात करते हैं तो अमाइनो एसिड में क्या होता है, एक एन टर्मिनल होता है, एक सी टर्मिनल। अगर देखा जाए, अगर सिंपल वे में अगर मैं देखूं तो मुझे ये कैसा स्ट्रक्चर दिख, अगर मुझे एक नॉर्मल स्ट्रक्चर दिख रहा है तो ये स्ट्रक्चर किसकी वजह से है? बिकॉज ये पूरा का पूरा चेन एंड होकर एक ऐसा देगा। जो सबसे पहला वाला होता है that is your N terminal, और जो एंड वाला होता है that is your C terminal. और बीच में क्या दिख रहा है आपको? बीच में आपको पेप्टाइड बॉन्ड दिख रहा है, बीच में आपको पेप्टाइड बॉन्ड दिख रहा है। यही पेप्टाइड बॉन्ड यही है, you could see peptide bond, peptide bond. अगर मैं यहाँ पर आपको पेप्टाइड बॉन्ड दिखाऊं, peptide bond, peptide bond, peptide, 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 सारे पेप्टाइड जुड़कर क्या बना दिया उसने? पॉलीपेप्टाइड चेन बना दिया। चलिए Protein का जब हम स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, जनरली Protein के स्ट्रक्चर को पढ़ने के लिए हम बोलते हैं इसके पास जो स्ट्रक्चर होता है primary, secondary, tertiary and quaternary, ये स्ट्रक्चर्स पढ़ते हैं। Primary, secondary, tertiary and quaternary structure. चलिए थोड़ा सा ब्रीफ में पढ़ते हैं कि primary structure, secondary, tertiary, quaternary होता क्या है। अगर आप Protein का प्राइमरी स्ट्रक्चर देखते हैं, कुछ नहीं होता, एक लंबा सा अमाइनो एसिड का चेन होता है, जैसे अभी हमने बनाया था। नॉर्मल स्ट्रक्चर कैसा था? ये रहा सिंपल, एक सिंपल सा चीज। अगर हम यहाँ पर एक प्रॉपर पूरा का पूरा पॉलीपेप्टाइड चेन बनाते हैं तो ये कंटिन्यूस, इट कंटिन्यूस, ये लंबा सा जो चेन होता है, this is a very simple linear structure, simple सा लीनियर स्ट्रक्चर होता है। एंड यस, ये जो प्राइमरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो आपको दिख रहा है लीनियर स्ट्रक्चर होते हैं, primary structures generally non functional होते हैं, पर exceptions are always there. Insulin, insulin क्या है आपका? फंक्शनल है। जबकि जो प्राइमरी होते हैं वो जनरली क्या होते हैं? These are the one primary structure of protein are generally non functional, काम नहीं करते, ये का कुछ स्पेसिफिक फंक्शन नहीं होता। Exceptions are always there, exception is your insulin. Similarly हमारे पास होता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर। अब सेकेंडरी स्ट्रक्चर बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर से बनता है। अगर मैं आपको यहाँ डायग्रामेटिक वे में दिखाऊं, से फॉर एग्जांपल हमारे पास एक प्राइमरी, This kind of a simple primary structure is actually called as your alpha helix. अब ये है कि ये अल्फा हेलिक्स धीरे धीरे आगे जाकर ऐसा क्या बनाता है, ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर आगे जाकर टर्शियरी स्ट्रक्चर ही दिखाता है। इसे देखिए, इसमें से for example this is a linear structure, और ये लीनियर स्ट्रक्चर क्या है आपका, ये प्राइमरी स्ट्रक्चर है। If I use red pen here, से फॉर एग्जांपल ये अमाइनो एसिड है, क्योंकि ये तो हेटेरोपॉलीमर है तो मैंने यहाँ पर बहुत सारे अमाइनो एसिड्स जोड़ दिया है, ठीक है। These red structures are actually amino acids. मैं लिख देती हूँ अमाइनो एसिड्स। धीरे धीरे क्या होता है स्ट्रक्चर में ना, हेल्प ऑफ वाइट पेन, अब ध्यान से देखना, धीरे धीरे क्या हुआ, ये दोनों हेलिक्स जो गोल घूम रहे होते हैं आपस में they will start forming a bond. ये बॉन्ड होता है हाइड्रोजन बॉन्ड। देखो बॉन्ड बनाना शुरू कर दिया, बॉन्ड की वजह से क्या हो जाएंगे, वो कंडेंस होकर पास आने लगेंगे। अब तक हमको क्या दिख रहा था, अब तक हमें सिर्फ पेप्टाइड बॉन्ड दिख रहा था, लेकिन पेप्टाइड बॉन्ड के साथ साथ आपको कौन सा बॉन्ड दिखने लग गया, you can see hydrogen bond also. फिर से प्राइमरी स्ट्रक्चर में सिर्फ आपको पेप्टाइड बॉन्ड दिखा था, लेकिन सेकेंडरी स्ट्रक्चर में आपको क्या दिखने लग गया, you can also see hydrogen bond. और ये हाइड्रोजन बॉन्ड क्या करेंगे, स्ट्रक्चर्स को क्लोज लाएंगे, will bring structures close to each other. ये हुआ हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से। अब इसी के बाद अगर देखा जाए, ये तो एक ही था, एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन था। अब वैसा ही से फॉर एग्जांपल एक ऐसा स्ट्रक्चर आ जाए, ये एक पॉलीपेप्टाइड चेन है, ये दूसरी पॉलीपेप्टाइड चेन, इसमें भी चलो यहाँ पर अमाइनो एसिड्स आ गए, बहुत सारे अमाइनो एसिड्स है, ये भी अमाइनो एसिड्स, अमाइनो एसिड्स। अब क्या हुआ, यहाँ पर दो डिफरेंट पॉलीपेप्टाइड के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बन गया। ये भी हाइड्रोजन बॉन्ड है, ये भी स्ट्रक्चर को क्लोज लाएगा, लेकिन दोनों स्ट्रक्चर अलग है। एक है आपका अल्फा हेलिक्स और एक है आपका बीटा प्लीटेड शीट। जो आपका अल्फा हेलिक्स है, अल्फा हेलिक्स आपको किस में मिलेगा, केराटिन में। केराटिन कहाँ मिलता है, बालों में मिलेगा, नेल्स में मिलेगा, फेदर्स में मिलेगा केराटिन। सिमिलरली ये जो बीटा प्लीटेड शीट्स है जो ये अब बनी है, ये कहाँ मिलेगी आपको, silk fibre. Silk fibre is the best example of your secondary structure, beta pleated.
आगे देखते हैं हमारा सबसे वंडरफुल स्ट्रक्चर टर्शरी। टर्शरी बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी टर्शरी की वजह से हमने क्या बोला था, all enzymes are proteins but all proteins are not enzymes. मैंने आपको क्या बोला है, not necessarily all enzymes are proteins, hint भी दिया था, दैट इज योर राइबोजाइम। इसके बारे में अगर पता करना है तो देखते रहना है, और देखते रहना है तो क्या करना है, of course you have to stay tune with your myclassroom. अब देखते हैं टर्शरी स्ट्रक्चर कैसा बनता है। टर्शरी स्ट्रक्चर बनाने के लिए तीन डिफरेंट पॉलीपेप्टाइड चेन है। से फॉर एग्जांपल ये एक मान लेती हूँ, और ये एक, और एक ये थर्ड स्ट्रक्चर। से फॉर एग्जांपल ये थर्ड स्ट्रक्चर। अब तीन पॉलीपेप्टाइड चेन्स, तीन डिफरेंट पॉलीपेप्टाइड चेन इन्वॉल्व है, इसमें सबका अलग अलग हो सकता है। मैंने बोला ना आर हर जगह का वेरिएबल होता है, आर सबका डिफरेंट होता है। से फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एंड में ओ एच है, यहाँ पर एंड में सी ओ ओ एच है, से फॉर यहाँ पर, से फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एस है, सबके अलग अलग है। नाउ ये जो टर्शरी स्ट्रक्चर होता है ये इतना ज़्यादा स्पेसिफिक होता है, ये सिर्फ उसी स्ट्रक्चर को आने देगा जिसके साथ वो बॉन्ड बना सकता है। अगर ओ एच एस के साथ बॉन्ड नहीं बना सकता तो वो आने नहीं देगा। That means it is very specific कि इसके साथ कौन सा सब्सटेंस आकर अटैच होगा। तभी बोला जाता है that they all are specific. सिर्फ सिलेक्टेड स्ट्रक्चर्स जो इनके साथ बॉन्ड बना सकते हैं उन्हीं के साथ वो बॉन्ड बनाने देगा। OH है, OH और COH है, इनके साथ जो बॉन्ड बना सकता है वही आकर स्पेसिफिकली चिपकेगा। इसी के बेसिस में हमने एंजाइम के बारे में पढ़ा है कि enzyme are very specific. Specific क्यों? क्योंकि उनके पास एक एक्टिव साइट होता है, दे हैव एक्टिव साइट। इसमें कौन कौन से बॉन्ड्स मिलेंगे? इसमें आपको क्या क्या मिलेगा? इसमें आपको हाइड्रोजन बॉन्ड मिलेगा। हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ what you gonna find, peptide bond भी मिलेगा। लेट्स राइट डाउन कौन कौन से बॉन्ड्स दिख रहे हैं आपको। इसमें हमको हाइड्रोजन बॉन्ड भी दिख रहा है, हमको पेप्टाइड बॉन्ड भी दिख रहा है, और अगर यहाँ पर सल्फर देखा है, अगर ऐसे दो सल्फर स्ट्रक्चर्स आ गए, सल्फर और सल्फर दोनों स्पेसिफिक बॉन्ड बनाएंगे तो वो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स भी दिखेगा आपको, डाइसल्फाइड बॉन्ड भी दिखेगा। लेकिन डाइसल्फाइड किसके बीच में होगा? सिर्फ दो sulphur containing chains, sulphur containing polypeptide chain. इसके अलावा आपको आयनिक बॉन्ड भी इसमें देखने को मिलेगा। ये है हमारा टर्शरी स्ट्रक्चर। टर्शरी स्ट्रक्चर का सबसे best example enzymes and myoglobin is also there. Let's see what is the quaternary structure holding for us. Quaternary structure बहुत, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर का सबसे बेस्ट एग्जांपल है आपका हीमोग्लोबिन।
हीमोग्लोबिन में जो सिंपल ग्लोबुलिन पार्ट होता है, ये ग्लोबुलिन पार्ट के पास दो अल्फा चेन्स होती हैं और दो बीटा चेन्स। रिमेंबर ये वाला चेन और इसके पास ये वाली चेन, याद है ये चेन? यस। थोड़ा आगे देखते हैं, ये रहा, ये रहा यूनिक चीज, that is your quaternary structure. Quaternary structure को पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका हीमोग्लोबिन। इसके पास, this is very good to know information that इसके पास जनरली अल्फा और beta, alpha helix chain and beta pleated sheets होती है, जिसमें से 141 and 146 amino acids are in the alpha. Alpha chain के पास अप्रॉक्सीमेटली 141 अमाइनो एसिड्स होते हैं और आपका जो बीटा चेन है, बीटा चेन के पास आपके पास 146 amino acid chain. Simple. And yes, जब हम टर्शरी की बात कर रहे थे ना, टर्शरी को जनरली आप हॉलो वुलन बॉल की तरह देखते हैं क्योंकि वो दिखता ही ऐसा है, वो धीरे धीरे एक बॉल की तरह स्ट्रक्चर देखने लग जाता है। टर्शरी का सबसे बेस्ट है एग्जाम्पल एंजाइम एंड क्वाटरनरी का सबसे best example haemoglobin. So this is all we have done in very short video which is very informative to all of you. हमने क्या पढ़ा? सिंपल Structure of Protein, एक नॉर्मल लीनियर स्ट्रक्चर से कैसे उसने प्राइमरी से होते हुए सेकेंडरी बनाया, सेकेंडरी से फिर टर्शरी बनाया, फिर क्वाटरनरी बनाया। क्वाटरनरी के पास भी हाइड्रोजन बॉन्ड्स होंगे, पेप्टाइड बॉन्ड होंगे, आयनिक होगा और ऑफ कोर्स डाइसल्फाइड बॉन्ड्स भी होंगे अगर sulphur sulphur containing polypeptide chain हो। एंड यस, ये सारी चीज़ें हमने कहाँ पढ़ी है? ये सारी चीज़ें क्लासरूम प्लेटफॉर्म। फिर से आपको एक जेंटल रिमाइंडर है कि आप if you want to stay tune, if you want to know more about interesting topics, आपको क्या करना है? सबसे पहले please do like, share this video and then subscribe to the channel and do not forget to hit the bell icon. Bell icon hit नहीं किया तो कैसे पता चलेगा कि कौन सा नया टॉपिक आ रहा है। So this is me, your teacher Tenisha, signing off for today. You guys have a wonderful day ahead.